नोएडा एसटीएफ ने एक ऐसे गिरोह का भंडाफोड़ किया है जो लोगों को इंटरनेट पर कमाई का झांसा देकर उनसे मोटी रकम वसूल रहा था। हैरानी की बात यह है कि इस कंपनी के ग्राहकों की संख्या 100, 200 या फिर 1000, 2000 नहीं बल्कि साढ़े छह लाख है। स्पेशल टास्क फोर्स ने नोएडा की इस कंपनी के खिलाफ कार्रवाई करते हुए कंपनी के निदेशक, सीईओ और तकनीकी प्रमुख को गिरफ्तार कर इनके बैंक खाते में जमा करीब 500 करोड़ से अधिक रुपए फ्रीज कराए हैं। एसटीएफ के एसएसपी अमित पाठक ने बताया कि एब्लेज इंफो सॉल्यूशंस नाम की कंपनी सेक्टर तिरसठ में अपना ऑफिस है और इस कंपनी ने निवेशकों से मल्टी लेवल मार्केटिंग के जरिए डिजिटल मार्केटिंग के नाम पर एक बड़ी ठगी को अंजाम दिया है। उन्होंने बताया कि डिजिटल मार्केटिंग के नाम पर 3700 करोड़ रुपए का घोटाला है। 5000 से लेकर 50,000 में मेंबरशिप। पाठक ने बताया कि कंपनी में Social ट्रेड डॉट बिज नाम से Social पोर्टल बनाकर मल्टी लेवल मार्केटिंग के जरिए लोगों को सदस्य बनाया गया। इसकी सदस्यता पांच हजार रुपए से शुरू होकर पचास हजार रुपए तक की थी। इसमें दस फीसदी टैक्स और पांच फीसदी फाइलिंग चार्ज अलग से वसूला जाता था, यानी पांच हजार की सदस्यता पांच हजार सात सौ पचास रुपए की होती थी। सदस्यता के हिसाब से इंटरनेट पर लाइक क्लिक करने को मिलते थे। पांच हजार पर दस लाइक रोजाना और पचास हजार पर सौ लाइक रोजाना। सौ लाइक पर पच्चीस लाइक बोनस के तौर पर मिलते थे, यानी कि पचास हजार की सदस्यता पर रोजाना एक सौ पच्चीस लाइक करने पर छह सौ पच्चीस रुपए आपके खाते में जमा हो जाते थे। लेकिन इस छह सौ पच्चीस रुपए पर भी पंद्रह फीसदी टैक्स आदि कटने के बाद हर सप्ताह सदस्य का हिसाब किया जाता है। साढ़े छह लाख सदस्य, अगर आप दो अन्य सदस्य बनाते हैं तो आप बूस्टर एक्टिव हो जाएंगे। इसमें एक सौ पच्चीस लाइक और आपके खाते में जुड़ जाएंगे। टास्क फोर्स को अपनी कार्रवाई में कंपनी के कार्यालय से छह लाख तीस हजार लोगों के फोन नंबर डाटाबेस में मिले हैं और नौ लाख लोगों के पहचान पत्र बरामद किए गए हैं। कंपनी के गिरफ्तार अधिकारियों में निदेशक अनुभव मित्तल, सीईओ श्रीधर प्रसाद और तकनीकी प्रमुख महेश शामिल हैं। एसटीएफ ने बताया कि ये लोग खुद ही फर्जी कंपनियों के विज्ञापन तैयार करके पोर्टल पर डालते थे और सदस्य ली गई रकम को ही सदस्यों में बांटते थे। सरकारी जांच एजेंसियों से बचने के लिए ये कंपनी एक माह से लगातार नाम बदल रही थी। पहले Social ट्रेड विज, फिर फ्री हब डॉट कॉम से फेंजअप डॉट कॉम, इंटमार्ट डॉट कॉम और थ्री डब्ल्यू डॉट कॉम के नाम से ये कंपनी लोगों से धोखाधड़ी कर रही थी। वहीं कंपनी के निदेशक अनुभव मित्तल का कहना है कि उन्होंने कोई घपला नहीं किया है, सारा हिसाब किताब ऑनलाइन रिकॉर्ड में है और उनके इस लेन देन का पूरा टैक्स सरकार को भरा जाता है और मुनाफे को सदस्यों में बांटा जाता है। कोई भी चीज छुपी हुई नहीं है। फिलहाल मामले की जांच जारी है। देखते रहिए DB Live.